183 रन लुटाने के बाद नहीं मिला विकेड तो पाकिस्तान उत्रा बेमानी पर शतक के करीब पहुँचे डेवन कॉनवे के साथ हुआ धोखा पाकिस्तान के चीटिंग देख निउसलेंड के बल्लेबास भी रह गई है रान पाकिस्तान खिलाव सलामी बल्लेबास डेवन कॉनवे और टॉम लेतन ने निउसलेंड टीम को बेहदी शांदार शुरुआत दिलाई 26 दिसंबर से पाकिस्तान और निउसलेंड के बीच खेले जाने वाली दो टेस्ट मैचों के सिरीज की शुरुआत हो चुकी है कराची के नेशनल स्टेडियम में जारी इस मैच में पहले बल्लेबासी करते हुए मेजबान टीम ने ओल आउट होकर 438 रन बनाए जवाब में कि वे टीम के सलामी बल्लेबाजों ने टीम को शांदार शुरुआत दिलाई इसी बीच कॉनवे के साथ पाकिस्तानी टीम बेइमानी करती नजर आई आईए जानते हैं क्या है पूरा माजरा पाकिस्तान और नुजलेंड के बीच खेले जाने वाले दो टेस्ट मैचों की सिरीज की शुरुआत में मैच में टोस जीतकर मेजबानी टीम ने पहले बदलेबाजी करने का फैसला किया पहले बदलेबाजी करते हुए बाबराजम की टीम ने ओल आउट होकर 438 रन बनाए जवाब में डेवन कॉनवे और टॉम लेथन ने नुजलेंड टीम को बहदी बहतरी इन शुरुआत दिला दी कीवी टीम की सलामी जोडी ने शतकी साज़ेदारी करते हुए 183 रन बनाए इस दोराण पाकिस्तानी टीम एक एक विकेट के लिए तरस्ती हुई नजर आई जिसके बाद उन्होंने सरे आम महमान टीम के साथ बैमानी शुरू कर दी दरसल हुआ कुछ यूँ कि कीवी टीम बिना विकेट के नुकसान पर 180 से ज़्यादा रन बना चुकी थी ऐसे में पाक टीम विकेट के तलाश में थी इसी बीच न्यूस्जेंट की पारी के बावन वे ओवर में गेन बाजी के लिए नौमान अली आये उन्होंने इस ओवर के छटी गेन कॉन्वे को डाली जो कि उनके बल्ले से छुकर पैड़ पर जा लेगी पाकिस्तान टीम के बेमानी कैमरों में साफ कैद हो गई हाला कि होई कुछ लोगों को मानना है कि कॉन्वे के बल्ले पर गेन नहीं लगी थी और वे आउटी हैं डेवन कॉन्वे ने 92 रन बनाए और टॉम लेथम ने 113 रन बनाए पाकिस्तान की टीम की मुकाबले में वापसी होती नजराई हेंडरी निकॉलस 22 रन और डेरल मिचेल 42 रन बिना कुछ कमाल के आउट हो गए इस मुश्किल स्थिती में केन विलियमसन ने पाकिस्तान पर प्लटवार करना शुरू कर दिया उनका साथ निबाते हुए टॉम बलंडन ने भी 47 रन की महत्तपून पारी खेली दिन के अर्थ तक केन विलियमसन ने 222 गेंदो पर 105 रन बना दिये जिसमें 11 चोके शामिल थे अब निउजलेंड के और से दो रनों की बढ़त के साथ केन विलियमसन और इस सोडी पारी की शुरुवात करेंगे